Hello friends, exercise 2.1 करेंगे इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन देखिए, which of the following expressions are polynomials in one variable. नीचे एक्सप्रेशंस दे रखी है, आपको बताना है कि कौन सी इसके अंदर वन वेरिएबल के अंदर Polynomials हैं एंड विच आर नॉट, और कौन नहीं है। State reasons for your answers, और अपने जवाब का एक रीजन भी देना है। तो पहला एक्सप्रेशन देखिए, four x square minus three x plus seven. तो ये एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल है क्योंकि इसके अंदर जो वेरिएबल्स हैं इनकी जो पावर है वो सारी होल नंबर में है। तो इसको हम लिख सकते हैं कि ये पॉलिनोमियल है। मैं सिर्फ यस कर रहा हूं, आप लिख सकते हो yes it is a polynomial. Second देखिए, y square plus under root two. अब हमारा मतलब सिर्फ जो है ना होता है वेरिएबल से, वेरिएबल की पावर यहाँ पे होल है ना, ये कांस्टेंट में आपका कुछ भी लिखा हो, अंडर रूट में लिखा हो, बटा में लिखा हो या पूरा होल नंबर लिखा हो, कोई दिक्कत नहीं है। वेरिएबल की पावर होल नंबर होना जरूरी है। तो ये एक्सप्रेशन एक पॉलिनोमियल है, यस। तीसरा देखिए, थ्री अंडर रूट में टू प्लस में टी अंडर रूट में टू। यहाँ पे वेरिएबल जो है इसकी पावर होल में नहीं है, रूट टी लिखा हुआ है। थोड़ा सा समझना इस बात को, टी तो वेरिएबल है इस एक्सप्रेशन के अंदर, टी का अंडर रूट लगा हुआ है तो टी की पावर हो गई है हाफ। अंडर रूट जो है हाफ पावर के बराबर होता है और हाफ जो है एक होल नंबर नहीं होता है। तो ये एक्सप्रेशन तो पॉलिनोमियल नहीं है, तो इसका जवाब हो गया है नो। रीजन मैं बाद में दूंगा, पहले मैं इतना यस नो लिख देता हूँ। फोर्थ देखिए, y plus two by y, यहाँ पे y वेरिएबल है, यहाँ y की पावर वन है, लेकिन इस y की पावर जो है ना ये इसके नीचे आ रहा है, ये अपॉन में आ रहा है। तो जब कोई चीज़ अपॉन में होती है तो उसकी पावर होती है माइनस वन, माइनस वन भी एक होल नंबर नहीं है, तो ये भी जो है एक पॉलिनोमियल नहीं है। अब फिफ्थ को देखिए, x की पावर टेन प्लस y की पावर थ्री प्लस t की पावर फिफ्टी। हमसे क्वेश्चन में ही पूछा था कि Polynomials इन वन वेरिएबल, तो जो सिर्फ वन वेरिएबल में हमें उनका जवाब देना है। यहाँ पे तो आप देख रहे हो कि x भी वेरिएबल है, y भी है, t भी है, तो यहाँ तो वन वेरिएबल नहीं है, ये तो एक से ज़्यादा है, तो ये तो नहीं है। ये पॉलिनोमियल तो हो सकता है लेकिन ये वन वेरिएबल में नहीं है। अब मैं इनका रीज़न देता हूँ, पहले और दूसरे का रीज़न बिल्कुल सेम है, मैं दोनों का साथ लिख देता हूँ। Yes they are polynomial because power of exponent, because करके लिखना है आपको, because power of exponent is a whole number. और यहाँ पे वेरिएबल भी आपका एक ही है, यहाँ पे x है, यहाँ पे y है, इन दोनों का सेम रीजन है। यहाँ पे वेरिएबल्स की जो पावर है वो होल नंबर नहीं है, तो इन दोनों का सेम रीजन होगा, बिकॉज पावर बोले या एक्सपोनेंट बोले, बात एक ही है, because exponent of the variable, यहाँ पे वेरिएबल भी लिखना है आपको बिकॉज पावर ऑफ एक्सपोनेंट, ये मैंने गलत लिख दिया, पावर ऑफ वेरिएबल लिखना है ये variable, because exponent of the variable is not a whole number. और तीसरा तो हमें साफ दिख ही रहा है, हमसे वन वेरिएबल का पूछा था, यहाँ पे तो तीन वेरिएबल, तो इसमें लिख देंगे no it is a polynomial in three variables because it is a polynomial in three variables. ये फर्स्ट क्वेश्चन हुआ। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सिंपल है। इसका इंट्रोडक्शन वीडियो अगर आप देख लेंगे तो उसमें ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन की हुई हैं। क्वेश्चन टू है, write the coefficients of x square. X square का कॉफिशिएंट लिखना है आपको in each of the following, नीचे जो एक्सप्रेशंस जो Polynomials दे रखे हैं। अब एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट लिखना है तो सिर्फ एक्स स्क्वायर वाली टर्म पे ही आपको फोकस करना है। Two plus x square plus x, ये एक्स स्क्वायर की टर्म है यहाँ पे, इससे पहले यहाँ कुछ नहीं लिखा हुआ, यानी ये वन टाइम है, इसका वन से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हमें कॉफिशिएंट एक्स स्क्वायर का लिखना है, तो ये यहाँ पे वन हो गया है, तो कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर यहाँ पे वन हो गया। कॉफिशिएंट होता ही वो नंबर है जो मल्टीप्लाई में लिखा होता है। अगर x का कॉफिशिएंट पूछा होता तो भी वो वन होता, क्योंकि यहाँ x के मल्टीप्लाई में वन है, वो लिखा नहीं हुआ, वो हिडन होता है वन। सेकंड को देखिए, two minus x square plus x cube, x square पे फोकस करिए, एक्स स्क्वायर पे यहाँ पे माइनस लिखा हुआ है और वन यहाँ पे हिडन है, यानी माइनस वन इसका कॉफिशिएंट है, तो माइनस वन। थर्ड पार्ट देखिए, pi by two x square, x square की ये टर्म है, इसके साथ में मल्टीप्लाई में पाई बाय टू लिखा हुआ है, तो यहाँ पे कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर हो गया है pi by two. Under root two x minus one, coefficient of x square पूछा है हमसे, यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर की कोई टर्म ही नहीं है, जब कोई टर्म है ही नहीं तो उसका कॉफिशिएंट क्या हो सकता है, कुछ भी नहीं हो सकता। हम ऐसे इमेजिनरी समझ सकते हैं कि यहाँ पे कोई एक्स स्क्वायर की टर्म होगी, लेट सपोज, तो वो कितनी बार होगी जो वो गायब हो गई, वो जीरो बार होगी। जीरो को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली जीरो, जीरो कहीं लिखते नहीं है, तो जब यहाँ एक्स स्क्वायर है ही नहीं तो उसका कॉफिशिएंट जीरो होगा, तो इसका कॉफिशिएंट जीरो हो गया। अब आते हैं इससे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन है, give one example each of a binomial of degree 35 and of a monomial of degree 100। आपको दो एग्जाम्पल देने हैं। पहला एग्जाम्पल देना है एक ऐसा बाइनोमियल जिसकी डिग्री 35 हो। पहले तो ये बात समझना कि यहाँ बाइनोमियल है, यानी कि आपके जो पॉलिनोमियल है उसमें दो टर्म्स आनी चाहिए। फिर यहाँ डिग्री 35 मांगी है, तो जो वेरिएबल है ना उसमें हाईएस्ट आपको 35 लिख के दिखाना होगा। तो मैं दो टर्म का लिखता हूँ यहाँ। लेट सपोज मैंने लिखा three x और इसकी डिग्री भी मैंने यहाँ थर्टी फाइव बना दी। अगला मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, मैं प्लस में नाइन लिख दूँ। एक एग्जाम्पल पूछा है, मैं एक और बता देता हूँ आपको। मैं फोर वाई थर्टी फाइव प्लस में एट वाई, यहाँ मैं वाई की पावर कुछ भी लिख सकता हूँ, वो थर्टी फाइव से छोटी होनी चाहिए। मैंने ट्वेल्व लिख दिया। अब फाइनली तो वाई की जो हाईएस्ट पावर है वो थर्टी फाइव है ना, तो इसकी डिग्री जो है थर्टी फाइव हो गई। यहाँ भी x की जो हाईएस्ट पावर है, अगर मैं यहाँ भी x लिख दूँ नाइन के साथ में भी और x की कोई पावर थ्री लगा दूँ, तो हाईएस्ट तो पावर जो है वेरिएबल की वो थर्टी फाइव होगी, तो पॉलिनोमियल की जो डिग्री है वो थर्टी फाइव होगी। दोनों कंडीशन मेरी फुलफिल हो गई है। मैंने बाइनोमियल भी लिखा है क्योंकि दो ही टर्म है यहाँ पे, और मैंने जो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर है वो भी थर्टी फाइव ली है, तो डिग्री भी थर्टी फाइव हो गई है। अगला एग्जाम्पल देखिए, monomial लिखना है, यानी कि एक ही टर्म होनी चाहिए ऑफ डिग्री हंड्रेड, और वहाँ पे वेरिएबल की जो पावर है वो हंड्रेड होनी चाहिए। तो ऐसे लिख सकते हैं फोर एक्स, वेरिएबल के ऊपर आपको हंड्रेड लिखना है। एक एग्जाम्पल पूछा है, मैं कोई और भी दे सकता हूँ ऐसी, मैं फाइव वाई और ऐसे हंड्रेड लिख सकता हूँ। एक ही टर्म लिखनी है आपको, सिंगल टर्म लिखनी है। ये थर्ड क्वेश्चन हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। बहुत छोटे छोटे से क्वेश्चन है इसके अंदर, जो सब कुछ आपको इंट्रोडक्शन में बताया है उसी की सारी ये प्रैक्टिस हो रही है। Write the degree of each of the following polynomials. In polynomials की आपको डिग्री बतानी है। Five x cube plus four x square plus seven x. अब डिग्री मैंने बताया था कि डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल होता है कि उस पॉलिनोमियल के अंदर वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर होती है। अब इस पॉलिनोमियल के अंदर तीन टर्म्स हैं और यहाँ पे वेरिएबल है x, और x सबसे ज़्यादा बार यहाँ थ्री लिखा हुआ है, बाकी तो यहाँ दो बार है, यहाँ पे एक बार है। तो x सबसे हाईएस्ट जो है वो यहाँ पे थ्री पावर में है ना, तो इसकी जो डिग्री है वो थ्री ही हो गई है, तो डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल थ्री हो गई। अब यहाँ देखिए four minus y square, variable की हाईएस्ट पावर यहाँ पे टू ही है, तो इसकी डिग्री टू हो गई है। तीसरा देखिए five t minus under root में सेवन, यहाँ पे वेरिएबल है t और t की कोई पावर लिखी नहीं हुई है। जब कुछ नहीं लिखा होता है तो वो अपने आप अंडरस्टूड होता है, उसकी पावर वन होती है, वन से बड़ा यहाँ कुछ भी नहीं है, इसकी डिग्री हो गई है वन। ये थ्री लिखा हुआ है। अब थ्री होता है कांस्टेंट पॉलिनोमियल, कांस्टेंट पॉलिनोमियल के अंदर वेरिएबल तो कोई होता नहीं है, तो वेरिएबल अगर नहीं होता है तो एक तरह से अगर हम इमेजिन ही कर ले, लेट सपोज ये थ्री है, यहाँ पे कोई वेरिएबल है और उसकी पावर यहाँ पे ज़ीरो है, तो थ्री इंटू मैक्स की पावर जो ज़ीरो है वो वन ही होता है ना, किसी की भी पावर अगर ज़ीरो है, ये मैं ऐसे समझा रहा हूँ आपको, इसको जस्टिफाई कर रहा हूँ कि इसकी जो डिग्री होती है वो ज़ीरो क्यों होती है। एक इमेजिनेशन कर लिया कि कोई वेरिएबल है, उसकी यहाँ पे पावर ज़ीरो है, तो किसी की पावर अगर ज़ीरो होती है तो वो वन के बराबर होता है, तो थ्री वन ज़ार ये थ्री ही हो गया। तो फाइनली इसके अंदर वेरिएबल की जो पावर है वो ज़ीरो ही है, कोई वेरिएबल है नहीं इसके अंदर, तो इसकी जो डिग्री है वो भी ज़ीरो होगी। ये फोर्थ क्वेश्चन हुआ। अब आते हैं इसमें फिफ्थ क्वेश्चन पे।
Classify the following as linear, quadratic and cubic polynomial. आपको बताना है कि इन पॉलिनोमियल्स में से लीनियर पॉलिनोमियल कौन है, क्वाड्रेटिक कौन है और क्यूबिक पॉलिनोमियल कौन है। अब मैंने इंट्रोडक्शन में बताया था कि जिसकी डिग्री वन हो वो लीनियर पॉलिनोमियल होता है, जिसकी डिग्री टू हो वो क्वाड्रेटिक होता है और जिसकी डिग्री थ्री हो वो होता है क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो बस आपको डिग्री ही देखनी है, उसके आधार पे आप नाम लिख दोगे। पहला एग्जाम्पल देखिए, first part, x square plus x, variable की हाईएस्ट पावर यहाँ पे टू है तो इसकी डिग्री टू है ना, तो टू डिग्री है तो ये quadratic polynomial हो गया, तो इसका जवाब होगा quadratic polynomial. अगला देखिए, x minus x cube, variable x है, हाईएस्ट पावर x की यहाँ पे थ्री ही है, यहाँ पे तो वन है तो सबसे बड़ा तो थ्री ही है, थ्री पावर जब होती है तो डिग्री इसकी थ्री हो गई तो एक क्यूबिक पॉलिनोमियल हो गया, तो इसका जवाब हो गया है cubic polynomial. तीसरा देखिए, y plus y square plus four, y variable है, यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे टू है और टू से ज़्यादा कुछ नहीं है, तो हाईएस्ट पावर टू है यानी ये quadratic polynomial हो गया है, तो इसका जवाब हो गया है quadratic polynomial. नेक्स्ट देखिए, वन प्लस में x, वेरिएबल यहाँ पे x है, x की हाईएस्ट पावर यहाँ पे वन ही है, तो जिसकी हाईएस्ट पावर वन होती है वो लीनियर होता है, तो लीनियर हो गया ये linear polynomial. आगे आप पूरा लिख लेना। अगला देखिए, थ्री इंटू में टी, वेरिएबल यहाँ पे टी है, टी की हाईएस्ट पावर यहाँ पे वन ही है, तो ये भी लीनियर पॉलिनोमियल हो गया है। अगला देखिए, आर स्क्वायर, सिर्फ अकेली टर्म है, टर्म से हमें मतलब नहीं है, एक हो दो हो तीन हो कुछ नहीं, हमें तो पावर देखनी होती है। वेरिएबल आर है, आर की हाईएस्ट पावर यहाँ पे टू है, तो टू वाला quadratic polynomial होता है, तो इसका जवाब हो गया है quadratic, quadratic polynomial. नेक्स्ट देखिए, सेवन एक्स क्यूब, तो वेरिएबल x है, इसकी पावर जो है हाईएस्ट यहाँ पे थ्री ही है, तो ये हो गया है cubic polynomial, ये cubic polynomial. एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन था, एक्सरसाइज खत्म।